बाओ बाओ आई बाओ वरण करें है इसमें वे जहूं लगाना है इसमे भी ग्यहूं लगेगा सब मैं पानी दे दियागिे गो啊 में पानी नहीं था लेकिन बाद में बारी सुआ दो पानी हो गया है थोड़ा थोड़ा पूरा ज़ाड उग गया है को देख सी पूरा चारो तरफ है इधर मेरे साथ ही आया है इसका नाम बच्चों ने बहुवली रख दिया है है तो छोटा अब सुबह के दस वहने वाले हैं ठंड तो बहुत ज़्यदा हो गया है ठंड बढ़ गया है सब में हमने धान लगाया था जो कि अब ले गए हैं उठा के घर और अब इसमें अभी कुछ लगना भी नहीं है महापत और यह फेड़ीदा दखिए यह कटल का है वहां है महुआ है एक आम है कि अब आज काफी दिनों के बाद आए लगवक दो मेने हो गए हमां इधर आए हुगे यह नदी तरफ आज घूम ले बाहर भी अधर पूरा डीप है कि पूरा गड़ा होगी है इदर मतलब करवाया गया है से खेत बनाया गया और अभी इसमें कुछ लगता नहीं है ऐसे खाली रहता है लोग लोग इसे अभी टॉयलेट के तरह यूज़ करता है कि गाउं है गाउं में अभी भी हर गर में सुचाले नह आते नहीं है तो दो मैने के बाद आ जाए इधर गूमने के लिए और यह इधर नदी गया है इसे हम लोग बिलाशी ने दी बोलते हैं चलिए आपको दिखा देते हैं अब हुआ यहार अभी तो पानी है दन रोपने के टाइम पूरा सुक गया था बहुत पानी कम था ऊंधा बहुत जला हो गया है कुदम हुआं मन गया आप पूरा गड़्डा हो गया पहले यह गया देख रहे इनके बराबर था और भी देखिए कितना गड़ा है जहां यहां के इतने भी अस्थानी जो भी यहां के हमारे यहां ट्रेक्टर वाले हैं न सब बालू उठा उठा के ले गए पूरा गड़ा कर दिया वांकि नहीं तो पहले देखिए वो इसके और यह जो है उपर वाला इसके बराबर था पूरा नदी क करेंगे पूरा ciri 1 जेसी पूरा जाना में बड़ा जा रहा होओ है यहांकर वह प्रसासन पो इतना नहीं देते हैं這邊 क्या तॉर यृएं से सब हाल के दिनों में उस्ति कर तीन साल के दो साल के अंदर ये साहाल हुआ है इस नदी का पर्सासन को देखने का इससे है पर्सासन नहीं देखते हैं तो हम लोग क्या करें कि खिर चलिए हम भी इदर दो मैने बाद आए अब चलते हैं घर और मिलते हैं आप से नेश्ट वीडियो पर उत्तक लिए अब सब्सक्राइब कर लिजिएगा